हेलो एंड गुड मॉर्निंग टू अल्ल मैं डियर फिंड स्टार्ट करते हैं आज के टेबल अफ कंटेंट्स के साथ पहला है डेली मास्टर प्लान टूथाउजन फॉर्टीवन इसमें बताया गया है कि हम डेली को टूथाउजन फॉर्टीवन से किस तरह से डेवलप करेंग मतलब इसका बेसिकली अर्बन इंफ्रेस्ट्रक्चर अभी कोविट की सिचुएशन एक नई सिचुएशन आई है उसको इनकॉर्पोरेट करते हुए इस मास्टर प्लान को बनाया गया है इसके बारे में डीटेल में देखेंगे इस आर्टिकल में इस आर्टिकल में हिंदू में आया हुआ था एक काफी इंपोर्टेंट आर्टिकल है पेपर वन और पेपर टू के साफ से इसमें सुप्रीम कोर्ट का जज्जमेंट और साथ में फॉर्ण कंट्री में जो जज्जमेंट्स हुए है उनके बारे में डीटेल में दिया हुए है इस सारी चीज़े हम इस आर्टिकल में देखने वाले है इसके अलावा और कौन से ट्रांसजेनिक क्रॉप्स है जो इंडिया ने अप्रूफ किये हुए हैं इस सारी चीज़े इस आर्टिकल में नेक्स्ट है मैनेजिंग टेपर टैंटरम यूएस में एकॉनमी की ग्रोथ बढ़ गई है इस वज़े से वहां का अकॉमोडेटिव जो स्टांड है बतलब जैसे वहां का आर्बीए इंडिया में आर्बीए है वैसी वहां पर सेंट्रल बैंक है वो जो है कुछ स्टेप्स लेने की सोच रहा है वो क्या स्टेप्स हैं उसका क्या इंप्लिकेशन्स होने वाला है इंडियन गवर्मेंट पे और और भी डॉमेस्टिक कंपनीज पे यह चीज़े हम इस आर्टिकल में देखेंगे स्ट्वरीम कोट ने हाई कोट के बेल जो उन्हों ने गरांट की थी हाई कोट ने बील गरिंट कर दी थी स्ट्वरीम कोट ने इंटरमर करने से मना कर दिया है थोड़ा सा इसके बारे में भी हम जानेगे As always, MCQ questions मैं discuss करूँगा आपसे discussion के दौरान ही और आपको comment box में भी answers लिखने है So start करते हैं दोस्तों देखे, यह master plan 2021 की 2041 की बात की गई है दिल्ली में इसमें क्या चीज है? देखे, इसमें infrastructure जो है हम किस तरह से develop करेंगे? Earthquake, fires, floods और other disasters को रोकने के लिए 2141 plan से पहले ऐसा plan नहीं था Earthquake, fires, floods और डिजास्टर को रोकने के लिए पहले से plan बनाया गया था कि buildings इस level से उची नहीं हो सकती है इतनी density नहीं हो सकती population की इस area में या material क्या use करना है बिल्डिंग बनानी है तो इस तरह की चीज़ें पहले भी आ चुकी है लेकिन पहली बार pandemic और covid-like situation को भी include किया जा रहा है master plan में इसके बाद यह plan क्या कह रहा है basically वो चीज़ हम discuss करने वाले mixed use development with work centers, homes and other facilities in close proximity of each other. देखे, covid-19 में क्या हुआ था जब lockdown हुआ था तो लोगों के movement पे काफी restrictions लगा दी गई है थी इसलिए अब यह plan develop कर रहे हैं वो इसे साफ से develop कर रहे हैं कि जिस बंदे का घर जहां पर है उसी के आज़ पास उसका office भी हो ठीक है और उसी के आज़ पास आपके shopping वगरे centers जो है malls हो गए यह सारी चीज़ें भी हो ताकि mobility को रोका जा सके और इससे क्लाइमेट भी जो preserve होगा यहां पर यही बोला गया है mixed use development इसका मतलब यह है कि अगर हम कोई area earmark करते हैं मालीजा हमने 100 acres का area earmark किया तो उसमें से 50% हमने residential area को दे दिया 50% हमने commercial को दे दिया उसमें से भी हमने office और जो आपके malls हैं उनको equal equal division कर लिया तो इसको बोलते है mixed use development फिर co-working spaces का culture बहुत जादा आ रहा है आप news में भी देख रहे होंगे rather than एक separate office होता है एक organization के लिए कई organization मिल करके एक office space को share कर सकती है तो इससे क्या होगा कि जगा की कमी नहीं पड़ेगी दिल्ली दे अभी जगा की कमी बहुत जादा है बहुत जादा rates हाई रहते हैं ये सारी चीजें इससे solve हो जाएंगी फिर support for home based work जैसे हम सभी लोग work from home कर रहे हैं तो यह आगे से इसको institutionalize करने की कोशिश कर रहे हैं कि work from home हो सके इस तरह के काम को हम demarket कर सकें, delimit कर सकें फिर अगर ऐसी कोई situation आती है covid like तो क्या होगा? refugee spots बनाए जाएंगे common kitchens और quarantine spaces अभी आपको पता होगा कि covid-19 situation में schools को convert कर दिया गया था spaces में जहाँ पर temporary hospitals बना दिये गये थे covid care centers बनाए गये थे तो यह तो एक makeshift arrangement था यह पहले से planned नहीं था लेकिन अब planned way में इस चीज को करनाई कोशिश की जा रही है कि हम एक refugee spots, common kitchens और quarantine spaces ज़रूर नहीं उसके बाद है multi-facility plots multi-facility plots का मतलब क्या हुआ? mixed use mixed use का मतलब क्या हुआ? जैसे community center बना दिया अब वो community center marriage के काम भी आएगा वो elections के काम भी आएगा quarantine के काम भी आएगा और बहुत सारी चीज़ों के काम आएगा तो ऐसी ऐसी बात नहीं है कि ऐसी चीज नहीं अभी लेकिन अभी यह planning phase में नहीं है अभी कम हुआ है तो 2041 के master plan में इस चीज को काफी ज़ादा value दी जा रही है आगे देखते है adequate affordable rental और housing ownership housing options देखे क्या हो रहा है अभी क्योंकि cost और pricing बहुत ज़ादा है दिल्ली में तो क्या होता है छोटी छोटी छोट जगा पे बहुत सारे लोग रहते है जो dense area है वो बहुत ज़ादा dense है और जो dense नहीं है वो बिल्कुली dense नहीं है sparse population है वहाँ पर तो यहाँ पर यह adequate affordable rental और ownership housing की बात की गई है ताकि population को properly scatter किया जा सके ऐसा नहीं हो कि बहुत ज़ादा dense को area हो और बहुत scattered को area हो next है large green areas की बात की गई है जैसे हमेशा की जाती है और mandatory creation of open area ताकि social distancing maintain की जा सके अगर open area जो green areas नहीं होंगा तो social distancing को maintain नहीं किया जा सकेगा और green area से एक फायदा और है कि आपकी health अच्छी रहती है और covid का जो virus है फिर आपको कम extremity में effect करता है उसके बाद इसमें एक बात और कही गई है development of disaster response protocol for the national capital देखे protocol क्या होता है rules जबी भी कोई disaster आता है मानने जे earthquake आया तो उसके लिए एक अलग protocol होगा अगर fire लग जाती तो उसके लिए अलग protocol होता है मतलब उसको handle करने की तरीके अलग होते है तो यहां पर यह क्या कर रहे है कि different type of disaster जिसमें covid भी होगा इन सब को अलग अलग इन सब के protocol बनेंगे और उनको train किया जाएगा लोगों को उसके हिसाब से इसके साथ साथ एक चीज़ और है essential services effect ना हो इसके लिए भी इस plan में provision रखा जाएगा आके चलते हैं दोस्तों देखे पंजाग government ने अभी stringent guidelines बनाई है to curb illegal mining आपको illegal mining का मतब तो पता ही होगा जैसे क्या होता है आपको sanction किया गया coal को mine करने के लिए लेकिन आप उसके साथ साथ बॉक्साइट को करने लग गए या आपको कुछ million tons जो million tons है वो prescribe किये गए तो इससे ज्यादा आप coal नहीं निकाल सकते हैं तो आप उससे ज्यादा coal निकालने लग गए या कोई area define किया गया था जहां से आप coal निकालेंगे लेकिन आप उसके adjacent area से निकालने लग गए तो यह सारी चीज़े illegal mining होती है तो पहले हम देख लेते major और minor minerals क्य आपने के लिए और mine or mineral development के लिए इसको amend किया गया था 2015 में तो यह दोनों चीज़े आपको याद होनी चाहिए MMDR Act of 1957 and MMDR Amendment Act of 2015 अब इसमें देखते है major और minor minerals कैसे defined है mainly यह जो MMDR Act of 1957 है इसमें minor minerals defined होते है minor not major prelims के point of view से काफी important चीज़े तो minor minerals क्या होते है जो उसके schedule में define होते है कोई mineral अगर minor mineral की definition में नहीं आता तो by default वो major mineral कहा जाता है ठीक है दोस्तों आप समझ गयोंगे कि minor mineral को defined किया जाता है और जो चीज़ defined नहीं होती वो automatically major mineral बन जाती है ठीक है अच्छा major mineral के मामले में main power union और central government को होती है जो अपने legislation के थूँ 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 पार्लिमेंटरी legislation उसको regulate करता है लेकिन minor minerals में जादा तर power state government के पास होती है अब देखते है पंजाब ने क्या किया पंजाब ने ये किया है कि जो भी carrier जिस vehicle से भी आप mining material को ले जा रहे है उसका registration होना जरूरी है registration मतलब RTO में नी registration under MMDR Act 1957 और उसको permit भी होना चाहिए registration और permit दोनों चीज़ें उसके पास होनी चाहिए फिर इन सारे trucks में GPS होना चाहिए GPS किसलिए होना चाहिए for real time tracking GPS एक ऐसी technology है जिससे हमको पता लग जाता है कि वो truck कहां से कहां move कर रहा है कौन से time में move हुआ तो space और time दोनों हमको पता लग जाता है अगर हम GPS use करते हैं तो एक बहुत important technology है यह आप mains के answer में इसको quote कर सकते हैं कहीं पर भी अगर ऐसा question आता है कि what is the solution for curbing the illegal mining you can say this GPS is very good technology and it takes care of both special and temporal movement of the vehicles इसके अलावा जिस वहिकल से mining होती है जैसे coal निकाल रहे हैं कोई चीज निकाल रहे हैं उसमें भी आप GPS लगाएंगे और वो सारे जो हैं आपके registered होने चाहिए on the website online portal बनाया गया उस पे सारे चीजें registered होनी चाहिए ठीके दोस्तों तो प्रिलेंस में इसमें आपसे question बन सकता है कि major minerals are defined in the MMDR Act 1957 this statement is false ठीक है minor minerals is defined in the MMDR Act 1957 yes it is correct तो प्रिलेंस में इस तरह के question बन सकते हैं मेंस में आपसे इस तरह से पूर सकते हैं कि how to curb the illegal mining in India तो उसमें आप GPS वगरा का mention कर सकते हों यहां पर carrier का mention कर सकते हैं कि registration वगरा होना चलिए आगे चलते हैं एक national mineral policy 2019 है यह भी काफी important है तो प्रिलेंस में again point of view से important है कि national mineral policy 2018, 19, 20 इस सारी चीज़ें पूछी जा सकती है देखिए इसमें क्या-क्या provisions थे पहली चीज revenue sharing model आपके mains में आपके revenue sharing model, production sharing model इस तरह के कई सारे models है revenue sharing model का यह होता है कि जब ही भी कोई company या कोई leasy जो है mining करती है जब उसको market में वह बेचती है material को तो उसमें से कुछ share government को देना पड़ता है उसको बोलते है revenue sharing model जब तक वह बेचती नहीं market में तब तक उसको government को कोई भी share देने की ज़रूरत नहीं है लेकिन production sharing model में ऐसा नहीं होता अगर प्रोड्यूस करती है तो उसका उसे कुछ part government को देना पड़ता है उसके बाद क्या है transfer of mining leases पहले ऐसा नहीं होता था मालीजी company A है और किसी वजह से उसकी financial health अच्छी नहीं है जा उसके पास technological solution नहीं है तो वो mining company B को नहीं दे पाती थी ट्रांसफर नहीं कर पाती थी अपने permit को लेकिन अब ऐसा हो सकेगा कि company A जो है company B को transfer कर सकती है mining leases उसके अलावा dedicated mineral corridors बनाने की भी बात की गई है ताकि ऐसा नहों कि उसके बाहर जाकर करके illegal mining किया जा सके और इसको monitor करना भी easy है क्योंकि आपको पता है कि इसी area मां mining हो नहीं है तो उसको monitor कर सकते हैं आप आसानी से पिर e-governance और IT enabled systems का भी provision रखा गया अभी हमने देखा कि पंजाब government ने कैसे online registration की बात की है GPS solution use किया है illegal mining को curb करने के लिए यहां पर इस चीज़ की भी बात की गई है 2019 policy में पिर एक बहुत important चीज़ है prelims के point of view से district mineral fund तो district mineral fund क्या होता है जैसे माली जो कोई company जाकर के mining करती है किसी area में माली 36 गड़ में गई है जारकंड में गई तो वहां से जो पैसा कमाया जाएगा उसमें से कुछ पैसा district में एक fund बनाया गया under the chairmanship of district magistrate तो उस fund में ये company पैसा डालेगी कुछ और उस fund में जो भी पैसा आएगा उससे जो local population है वहां की उसका development किया जाएगा ठीक है उसको बोलते है district mineral fund ये prelims के point of view से दोस्तों काफी important है उसके बाद जो एक और है sustainable development in mining अब इसमें क्या किया गया इंटर ministerial body to institutionalize the mechanism for ensuring sustainable development मतलब एक ministerial meeting ministerial body भी बनाए जाएगी जो की decide करेगी कि कि किस तरीके से mining होनी चाहिए ताकि एक limit में mining हो और वो sustainable हो ठीके दोस्तों आगे चलते हैं देखे ये जो है आपको पता होगा LG BTQ IA plus community होती है इनके बारे में article है उसमें क्या बताया हुआ है कि marriage right to same sex आपको पता होगा 2018 में Supreme Court ने order निकाला था जिसमें section 377 को इन्होंने decriminalize कर दिया था इस section 377 में क्या होता था कि same sex was prohibited but Supreme Court nullified this law this IPC section लेकिन वहाँ पर marriage की बात नहीं की गई थी Supreme Court ने marriage को allow नहीं किया था देश दुनिया के जिसके basis पर ये बोलता है कि हमें same sex partners को marriage का rights दे देना चाहिए देखते हैं क्या चीज़ है पहला इन्होंने बोला है कि 2005 में constitutional court of South Africa ने जो है इस rights को दे दिया था मतलब same sex की marriages हो सकती है तो ये एक important चीज़ है मेंस के point of view से आप मेंस में इसको अगर आप court करते हैं कि South Africa में 2005 में constitutional court ने ऐसा कहा था तो your answer quality becomes good आपको एक number या date number इसमें ज़ादा मिल जाएगा और यही matter करता है मेंस में अगर आपको qualify करना है तो सबको बराबर मिलेगा तो आप कैसे edge पाएंगे इसमें इस तरीके से अगर आप judgments court करेंगे तो आपको edge मिल जाएगा मेंस के answer 2015 में Supreme Court of United States ने ऐसा ही कुछ किया था they decided that the fundamental right to marry is guaranteed to same-sex couples तो आप इसको भी court कर सकते अपने exam में इसमें पूछने के chances जादा है इंडिया में क्या हुआ था इंडिया में जो तीन laws है इंदू marriage act 1955 इंडियन Christian marriage act 1872 और Muslim personal law application act 1937 यह इंडिया में law है marriages को ले करके इसके अलावा इंडिया में एक और law है special marriages act जो यहाँ पर लिखा नहीं हुआ है लेकिन होता है तो यह prelims के point of view से important question है ठीक है दोस्तों अभी अभी एक order आया था high court का वो मैं आपको बता देता हूँ यह आप याद रखी अरुन कुमार अरुन कुमार अनंत प्रेजा वर्स इंस्पेक्टर जनरल ऑफ रेजिस्ट्रेशन तो यह आप judgment जरूर याद रखें इससे आपके mains की quality इंप्रूव होती है और किस ने दिय हुआ है जैसे bride word mentioned है उसमें Hindu marriage act में तो उसको थोड़ा widely interpret किया था थोड़ा broadly interpret किया था उन्होंने bride यह कहा कि bride का मतलब women नहीं होता तिर women नहीं है उसका मतलब trans woman भी हो सकता है और intersex person identifying as woman भी हो सकता है उन्होंने इस definition को broaden करके देखा और इस से साब से उन्होंने अपना judgment दि किया था आगे चलते हैं सुप्रीम कोर्ट ने भी इस judgment में शफीन जहां वर्सिस अशोकन केम यह judgments बहुत important है आप इसमें से अगर चार नहीं तो कम स्कम एक दो judgments आप जरूर याद रखें इन्होंने उसमें क्या कहा था कि marriage जो है वो core zone of privacy के अंदर आती है मतलब तो right to privacy आप दर आती है intimacies of marriage and society has no role to play in determining our choice of partners मतलब मारा partner कोई भी हो सकता है men भी हो सकता है women भी हो सकती है it is our choice society has nothing to do with it and it is purely in the core zone of privacy तो इस basis पे भी यह article यह कह रहा है कि इनको marriage का right दे देना चाहिए इसमें एक और point कहा गया है कि biological man और biological woman की definition बहुत पुरानी हो गई अब आप biology से उपर आए और biology से उपर क्या होता है आपकी identity gender identity आप किस तरह से अपने आपको देखते हैं तो यह biological word को यहां criticize किया गए कि biology से आप उपर आए उसके अलावा यह जो article है यह थोड़ा सा हट के भी बात करता है वो क्या चीज़ कहता है कहता है कि जो marriages है उसमें काफे reforms इंडिया में आये हुए है यहां पर यह बात कि वो self-respect marriages की है यह important है मेंस के point of view से आपके answers equality बहुत जाद अच्छी हो जाएगी दोस्तों अगर आप इसको लिखते हैं self-respect marriages क्या होता है यह तमिल नाडू अपुडू चेरी में legalize कि कर दी गई थी और हिंदू marriage act में subsequently इसको include कर लिया गया था self-respect marriages नॉर्मली marriages कैसे होती ह किसी priest के होती है और उसमें कुछ fixed rituals follow करने पड़ते हैं जैसे साथ फेरे लेना तो यह एक fixed rituals है तो यहाँ पर क्या किया गया self-respect marriages में पहली बात तो priest की जरूरत खतम हो गई और rituals को भी dilute कर दिया गया यह बोला गया कि अगर आप rituals follow नहीं करना चाहते तो आप ना करें फिर वह marriage जो है legal मानी जाएगी तो वह यहीं पर बात की गई है कि priest और religious symbols को यहाँ पर mandatory जो थे वह उनको remove कर दिया गया इसके अलावा यह article यह भी बोलता है कि 29 countries at least 29 countries in the world have legalized same sex marriages मतला बगर foreign दूसरे countries में यह चीज हो सकता है तो हमारा democratic country हमारे हां क्यों नहीं सकता आगे चलते ह देखे question of the day for the comment आपको यह बताना है कि जो three list है जैसे एक होती आपकी union list दूसरी होती आपकी state list दूसरी होती state list तीसरी होती concurrent list तो इन तीन list में कहां कहां पर mineral की बात की गई है mineral development की वो आपको बताना है वो कौन सी entries है ठीक है इसमें आप comments में तो यह सारी चीज़ें लिखे गही प्लस मैं आपसे यह आपसे घुजारिश कर रहा हूं आप इसमें यह जरूर देखें कि central government की power कितनी होती है state government की power कितनी होती है उसको अपने आप समझने की कोशिश करें क्योंकि यह आपके prelims और mains के point of view से तोनों के point of view से important है आगे चलते हैं sale of illegal htbt cotton seed doubles क्या htbt अभी हम देख लेते हैं htbt का full form है herbicide tolerant bt cotton आपको पता होगा कि इंडिया में bt cotton allowed है bt क्या होता है bt होता है आपका एक insecticide जिससे बचाने के लिए cotton के seed में हम genes डालते हैं ठीक है bt cotton क्या होता है transgenic crop है transgenic crop का मतलब क्या हुआ कि हम दूसरी जगह से genes लेकर क्या है और उस gene को हमने जो native cotton था cotton का seed था उसके अंदर डाल गया और यह हमने इसलिए किया ताकि जो insecticides effect करते थे cotton की planting को वो effect ना कर पाएं ठीक है अब इसके उपर एक level और इन्होंने बढ़ा दिया बीटी तो था ही था उसके उपर एक level यह जोड़ा कि herbicide tolerant भी हो गया हर्भी साइट्स भी जो होते हैं वो plants के लिए useful नहीं होते harmful होते हैं उसको कंट्रोल करने के लिए हर्भी साइट tolerant gene डाला गया तो अब इसको क्यों मना किया जा रहा है आपने देखा यह इलीगल लिखा हुआ है तो लीगल तो है नहीं तो इलीगल क्यों है क्योंकि इन्वा अप्रूब बाइदी सेंटर को कमर्शल कल्टीवेशन इंडिया यह प्रिलियम के पॉइंट अफिस दोस्तों बहुत इंपॉर्टन है कि विच ऑफ दीज प्रॉप्स हाव बीन अप्रूब बाइदी सेंटर और कमर्शल एक्स्प्रॉइटेशन इन इंडिया तो उसमें सिर कार्शी बाइदी एЗब्यूदनफ सेंटर इन इरफम अब को इसके टवन करता है यह फोल स सपर बहुता है नियरबाई जो प्लांट्स है तू पॉलिनेशन क्या होगा नियरबाई प्लांट्स में जाएगा और वहाँ पर सूपर वीड्स डेवलप हो जाएगे आके चलते हैं और क्या प्रॉब्लम होगी क्योंकि इल्लीगल चल रहा है इंडिया में इल्लीगली भिक रहा है तो अकाउंटेबिल्टी नहीं होगी क्वालिटी क्या कोई गारेंटी नहीं दे सकता अगर कोई कंपणी किसी समान को बैष्टे है तो हम उसका जाके गौलर पकड़ सकते हैं लेकिन अगर कोई कंपणी नहीं बेच्रा ये लीगल पकड़ास है तो उनकी जो प्रोफिट्स हैं आप प्रॉफिट्स कम होग तो काफी कुछ यहाँ पर सभी लोगों को loss हो रहा है, farmers को भी loss हो रहा है, industry को भी और government को भी, अच्छा कुछ facts देख लेते हैं, कि जिए ट्रांस जनी क्रॉप से इनको approval कौन देता है, उसको approval देता है, genetic engineering appraisal committee, very important fact from the prelims point of view, और यह कहां आती है, यह ministry of environment and forest के under में आती है, और यह एक statuary body है, again very important point from the prelims point of view, it's not a constitutional body, और it's not an executive body, it's a statuary body, ठीक है, देखे, 2007 में BT Brinjal को भी GEAC ने approval दे दिया था, लेकिन 2010 में बहुत जादा problem होने के बाद, बहुत जादा agitation होने के बाद, यह approval वापिस ले लिया गया था, यह माना जा रहा था कि BT Brinjal जो है, environment के लिए sustainable न नहीं है, इसके अलावा एक और बात चल रही है, GM Mustard की, इसको approval लेकिन इंडिया में कभी भी नहीं मिला हुआ, आगे चलते हैं दोस्तों, यह बहुत important article है, US का taper tantrum, यह क्या चीज़ है, 2013 में एक episode आया था, मैं आपको अभी बताओंगा उसके बारे में, सबसे पहले हम liquidity वाली policy थी, कहने का मतलब market में infused पैसा वो करना चाते थे, ताकि growth जादा हो, आपको RBI के बारे में पता होगा, कि market जबी भी growth कम होती है, तो RBI चाता है कि market में पैसा जादा रहे, ताकि demand जादा बढ़े, और demand अगर बढ़े की, तो growth obviously अपने आप होगी, लेकिन अब यह मा control लगाएंगे वो लोगे, सबसे पहले control लगाने के लिए वो क्या करेंगे, asset buying stop कर देंगे, अभी तक क्या कर रहे थे, वो market में पैसा infuse करने के लिए asset buy करते थे, basically अपने जो bonds होगेरा थे, वो अपने भेजते थे, और asset buy करते थे, तो उस वज़ए से जब asset buy करते थे, तो उनको पैसा देना परता थे, तो market में पैसा जाता था, market में जब पैसा जाता था, तो growth होती थी, अब लेकिन वो जब से ये बात हुई है कि वो asset buying को कम कर देंगे, या stop कर देंगे, तो हर जगा, हर economy में एक हलचल मच गई है, उसका reason क्या है, देखिए, बहुत ही ध्यान से स और अगर रौन्ट की हो जाएगे, आप उसके कम लोग, après हो जाएगे, तो Jump lazicam, अगर,안ड कम हो गई, तो क्या होगा, Bonds की, basically किसकी कम होगी Bonds, तो bonds की जो price है, अगर demand कम होती है, तो किसी चीज़ की price कम हो जाती है, ठीक है, अगर price कम होती है bond की, तो yield बढ़ जाती है, ठीक है, यहाँ पर मैं अभी आपको यह नहीं बताऊँगा कि क्यों बढ़ जाते हैं, क्योंकि it's a separate concept, it will take you 5 to 7 minutes to explain this, तो bond price जब कम होते हैं, तो bond yield बढ़ जाता है, ठीक है, अब bond yield बढ़ने का मतलब क्या हो, profit बढ़ जाना, yield का मतलब profit बढ़ जाना, अगर profit बढ़ जाएगा, तो क्या होगा, होगा यह, कि US में जो bond yield बढ़ गई, उसकी वज़े से, लोग stock में पैसा क्यों लगाएंगे, stock is more risky, आपको पता होगा, bond और stock में, stock is more risky, तो अभी इंडिया में लोग आकर के पैसा क्यों लगा रहें, stocks में पैसा क्यों लगा रहें, आप इस बात को समझेए, क्योंकि US में bond yield कम है, वहाँ पर उनको उत्ता फाइदा नहीं दिखाई दे रहा, तो वो इंडिया में पैसा लगा करके bond yield में क्यों न डाल दें, तो जब वो bond yield में डालेंगे अपना पैसा, तो वो निकालेंगे इंडिया से मार्केट से, अगर इंडिया के मार्केट से निकालेंगे, तो क्या होगा, कि इंडिया में growth कम हो जाएगी, low growth हो जाएगी, low growth होने से क्या होगा, और जब पैसा न जाते हैं अपने country में तो हमारा currency devaluate हो जाता है तो अब जब US bond yield बढ़ेगा तो हमारी currency devaluate हो जाएगी अब जब हमारी currency devaluate हो गई तो हमारा import bill बढ़ जाएगा क्योंकि जब हम import करते हैं कोई समान तो हमको dollar के terms में payment करना पड़ता है अब क्योंकि हमारा रुपे की कीमत बहुत कम हो गई तो क्या होगा कि हमारा import bill in terms of Indian rupees बढ़ जाएगा तो यह सारी चीज़ें यहाँ पर एक problematic है not only for India but for all the developing countries in which the stock market is very active आप नहीं चाहते हैं कि bond yield में लोग पैसा लगाएं आप चाहते हैं कि stock market में पैसा लगाएं ताकि growth हो सके 2013 का episode क्या है 2008-9 में recession आया था आप सभी को पता होगा बहुत तगड़ा recession था वहाँ पर कुछ banking fraud हो गया था उसकी वज़े से बहुत जादा जो globally था recession आ गया था लेकिन जब growth होने लग गई तो 2013 में उसने अचानक पैसा withdraw कर लिया और पैसा withdraw करने से यह सारी problems जो अभी हमने discuss की वह हो गई थी तो यह article यह कह रहा है कि 2013 episode की तरह यह sporadic exercise नहीं होने चाहिए बलकि continuous exercise होनी चाहिए और well planned होनी चाहिए and well communicated कि आप developing countries को properly बताएं कि हम यह करने जा रहे है आके चलते हैं दोस्तों Supreme Court ने High Court की ruling पे interfere करने से मना कर दिया ठीक है यह news हमाईली important नहीं यह news हमाईली important यह है मैं आपके लिए exercise चोड़ रहा हूं citizenship amendment act क्या है ठीक है उसकी आपको details जाननी है यह prelims की point of view से काफी important चीज़ है ठीक है दोस्तों I hope आज का lecture आपको पसंद आया होगा and अपने answers comment box में लिखना please बद भूलिएगा thank you so much